हलो गाईज, वेलकम बैक टू टेक्निकल के भी योटूब चैनल आज की इस वीडियो में हम लोग जानेंगे फेस्बुक पेज को कैसे क्रियेट कर सकते हैं और साथ ही में जानेंगे वो कौन सा इन्फॉर्टेंट सेटिंग है जो करने से आपका वीडियो वायरेल जाएगा 2024 में न्यू अपडेट आने के बाद बहुत कुछ चेंज हो चुगा है दोस्तो इसलिए वीडियो आपको बहुत ही ध्यान से देखना है कहीं पे भी स्कीप नहीं करना है और अगर आप मेरे चैनल पे नहीं है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकून को जरू दबाएए तकि ऐसे ही इन्फॉर्मेटिव वीडियो आपको मिलती रहे तो ज़्यादा टाइम वेस्ट ना करते हुए चले स्टार्ट करता इच के वीडियो को सबसे पहले आपको अपने पेजबुक को ओपेन कर लेना है ओपेन हो जाने के बाद ध्री लाइन पे क्लिक करना है जैसे ही ध्री लाइन पे क्लिक करेंगे आपके पस कुछ इस तरह का इंटरफेस आएगा आप थोड़ा स्क्रॉल डाउन करके नीचे जाएंगे तो यहाँ पे आपको सी मोर का एक ओप्षन देखने को मिल जाएगा आपको इस पे क्लिक करना है जैसे ही क्लिक करेंगे आपके पस कुछ इस तरह का इंटरफेस सो हो जाएगा अगर आपका पहले से कोई पेज बना रहेगा तो वो पेज यहाँ पे सो हो जाएगा अगर आप न्यू पेज बनाना चाहते हैं तो यहाँ पे अपको create का एक option देखने को मिल जाएगा आपको सिंपलिसी इस create वाला option पे क्लिक कर देना है इसके बाद यहाँ नीचे get start का एक option देखने को मिलेगा आपको इस get start वाले option पे क्लिक कर देना है इसके बाद यहाँ पे आपको अपने page का नाम डाल देना है जो भी नाम आप अपने facebook page का रखना चाहते हैं तो मैं मेरा youtube channel का नाम ही यहाँ पे डाल देता हूँ technical के भी आपको अपने हिसाब से डालना है इसके बाद नीचे आपको next पे click कर देना है इसके बाद search for categories मतलब आप किस categories के video डालेंगे इस page पे उस category को आपको select कर लेना है जैसे कि मैं take video बनाता हूँ तो मैं यहाँ पे science and technology select कर लोगा आप जिस category से related video डालेंगे आपको उस category को select कर लेना है like कोई blog भी हो सकता है या gaming भी हो सकता है या दूसरा कोई category से related भी हो सकता है यह बहुत important setting है दोस्तो like आप कोई YouTube channel बना रहा है तो वहाँ पे भी आपको category select करना होता है अगर आप YouTube में कोई video upload करते है तो वहाँ पे भी आपको category select करना होता है क्योंकि एगी category decide करते है आपकी video कौन सा audience के पास भीजना है कहां से आपका ज़्यादा views आएगा तो यह बहुत important setting है दोस्तो आगे चलके आपको और भी बहुत सारा important setting देखने को मिलेगा आपको बने रहना वीडियो के last तक इसके बाद यहाँ आपको create पे click करना है create पे click करने के बाद आपके पास नया page open होगा यहाँ पे आपको दूसरे वाले option select करके continue कर देना है इसके बाद यहाँ पे अगर आपको कोई website रहता है तो उसका link डाल सकते है नहीं तो यहाँ से आपको next कर देना है इसके बाद आपके पास कुछ इस तरह का page open होगा यहाँ पे आपको invite friends का एक option देखने को मिलेगा यहाँ से आप अपने facebook का जितना भी friends से सभी को invitation भेज सकते हैं अपने facebook page को follow करने के लिए इसके बाद यहाँ पे next पे click करना है इसके बाद यह वाला आपको enable कर देना है इसके बाद done पे click कर देना है जैसे ही done पे click करेंगे आपका facebook page बनके ready हो जाएगा इसके बाद यहाँ पे बोला जाएगा आप किस तरीके से video upload करेंगे पोस्ट करेंगे, reels upload करेंगे इसके बाद यहाँ पे आपको done पे click कर देना है तो इस वीडियो में मैं आपको बहुत simple तरीके से बताए हूँ कि facebook page को कैसे बनाते हैं अगर वीडियो यूसफूर लगा तो एक लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिगा धन्यवाद मिलते हैं नेक्ट वीडियो पे तब तक के लिए जय हिन जय भारत